हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? GK 2020 YouTube channel की NCERT वीडियो सीरीज में आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम कक्षा सात की NCERT की टेक्स्ट बुक, जिसका नाम है सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन टू, यह टेक्स्ट बुक में तीसरा अध्याय है राज्य शासन कैसे काम करता है। और यह अध्याय में पेज नंबर 34 से 36 पर जो इंफॉर्मेशन दी है उनको बेस बनाते हुए हमने यह वीडियो तैयार किया है। और आप क्लास वन टू की एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं और आपके सिलेबस में कॉन्स्टिट्यूशन है तो हमारे इस वीडियो से आपको निश्चित तौर ही मदद मिलेगी। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। लास्ट में कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। चलिए बिना वक्त गंवाए स्टार्ट करें। सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन टू, कक्षा सात की NCERT की टेक्स्ट बुक, जिसका तीसरा अध्याय है राज्य शासन कैसे काम करता है। और कल पहले पार्ट में हमने कुछ स्टोरी के जरिए राज्य शासन को समझा था। आज इसी अध्याय को आगे बढ़ाते हैं दूसरे पार्ट में। तो यहाँ विधानसभा में जो एक बहस की गई है, यानी कि विधायकों के द्वारा जो बहस की गई है उनका एक एग्जाम्पल यहाँ दिया गया है और हमजे हमें समझाया गया है कि शासक पक्ष और विपक्ष कैसे काम करता है। देखो, आफरीन, सुजाता और उनके विद्यालय के कई अन्य विद्यार्थियों ने विधानसभा देखने के लिए राजधानी की यात्रा की। दोस्तों, किसी भी राज्य की राजधानी में विधानसभा सदन होता है। यहाँ तीन दोस्त हैं, आफरीन, सुजाता और उनके विद्यालय के कई अन्य विद्यार्थियों ने विधानसभा देखने के लिए राजधानी की यात्रा की। विधानसभा एक अत्यंत भव्य तथा प्रभावशाली भवन में स्थित थी। बच्चे बहुत उत्सुक थे, यानी कि बच्चे यह विधानसभा में कैसे कामकाज चलता है यह देखने के लिए एक स्कूल से विधानसभा भवन में पहुंचे थे। सुरक्षा जांच के बाद उन्हें ऊपर ले जाया गया। ऊपर एक दर्शक दीर्घा थी, यानी कि बच्चे को कहाँ बैठाया गया, ऊपर एक व्यू गैलरी थी, वहां पर बच्चों को बैठाया गया, जहां से वे नीचे के विशाल हॉल को देख सकते थे। हॉल में डेस्कों की अनेक कतारें लगी थी। इमेज में आप देख सकते हैं कि डेस्कों की अनेक कतारें लगी थी। यहाँ पर आप देख सकते हैं जिस तरह राज्यसभा और लोकसभा में आप देखते हैं, ठीक उसी तरह विधानसभा में भी बैठकें होती है। यह विधानसभा उन दिनों की किसी तत्कालीन समस्या पर बहस करने वाली थी। विधानसभा की बहसों में विधायक अपनी राय व्यक्त कर सकते हैं, संबंधित विषय पर प्रश्न पूछ सकते हैं या सुझाव दे सकते हैं कि सरकार को इस संबंध में क्या करना चाहिए। दोस्तों, चाहे विपक्ष हो या शासक पार्टी हो, यदि विधानसभा में बहस चलती है तो जो भी विषय पर चर्चा की जाती है उनमें कुछ विधायक अपनी राय देते हैं। देखो, यह विधानसभा उन दिनों की किसी तत्कालीन समस्या पर बहस करने वाली थी। विधानसभा की बहसों में विधायक अपनी राय व्यक्त कर सकते हैं, संबंधित विषयों पर प्रश्न पूछ सकते हैं या सुझाव दे सकते हैं कि सरकार को इस संबंध में क्या करना चाहिए। यहाँ एक शब्द आया प्रश्न, तो मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि कॉन्स्टिट्यूशन के लिहाज से विधानसभा या संसद में पूछे जाने वाले प्रश्नों के प्रकार नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए। और हमने इस विषय पर वीडियो बनाया है जो हमारी GK 2020 चैनल पर अवेलेबल है। सदस्य इस विषय पर जो भी प्रतिक्रिया व्यक्त करना चाहे कर सकते हैं। इसके बाद मंत्री प्रश्नों के उत्तर देते हैं और सदन को आश्वस्त करते हैं कि जरूरी कदम उठाए जा रहे हैं। क्या किसी भी मंत्रालय का एक मंत्री होता है, चाहे दोस्तों वो स्वास्थ्य मंत्रालय हो या कोई और मंत्रालय, तो हर एक मंत्रालय का एक मंत्री होता है और मंत्री अपने विषय से संबंधित प्रश्नों के उत्तर देते हैं और सदन को आश्वस्त करते हैं कि जरूरी कदम उठाए जा सकते हैं, जा रहे हैं। मुख्यमंत्री तथा अन्य मंत्रियों को निर्णय लेने होते हैं और सरकार चलानी होती है। एक तरफ देखें तो मुख्यमंत्री और उनका जो कैबिनेट मंत्रिमंडल है वो ही सरकार चलाते हैं, वो ही सत्ता में असली पावर माना जाता है। हम प्रायः उन निर्णयों के बारे में सुनते हैं या समाचार चैनलों अथवा समाचार पत्रों में उन्हें देखते व पढ़ते हैं। हालांकि जो भी निर्णय लिए जाते हैं उन्हें विधानसभा के सदस्यों द्वारा अनुमोदित किया जाना होता है। क्या विधानसभा के सदस्यों द्वारा अनुमोदित किया जाना होता है? जो भी निर्णय लिया जाता है वह विधानसभा के सदस्यों द्वारा अनुमोदित किया जाता है। और लोकतंत्र में विधानसभा सदस्य मंत्रियों व मुख्यमंत्री से प्रश्न पूछ सकते हैं, किसी महत्वपूर्ण विषय पर बहस कर सकते हैं, निर्णय ले सकते हैं कि धन कहाँ खर्च किया जाना चाहिए आदि दोस्तों विषयों पर चर्चा की जाती है, बहस की जाती है विधानसभा में। क्या लोकतंत्र में विधानसभा सदस्य मंत्रियों व मुख्यमंत्री से प्रश्न पूछ सकते हैं, किसी महत्वपूर्ण विषय पर बहस कर सकते हैं, निर्णय ले सकते हैं कि धन कहाँ खर्च किया जाना चाहिए। और इस तरह मुख्य अधिकार उन्हीं का होता है जिसकी सरकार होती है। और आगे यहाँ कुछ बहस दी गई है कि विधानसभा में विधायकों के बीच किस तरह की बहस की जाती है, इसका एक एग्जाम्पल दिया गया है। देखो, विधायक एक क्या बोलता है, अखंड गांव के मेरे निर्वाचन क्षेत्र में पिछले तीन हफ्तों में हैजे के कारण पंद्रह लोगों की मृत्यु हो चुकी है। मेरे विचार में सरकार के लिए यह बड़ी शर्मनाक स्थिति है।
वह सरकार जो अपने को प्रौद्योगिकी में सर्वश्रेष्ठ घोषित कर रही है, हैजे जैसी साधारण बीमारी को रोकने में असफल रही है। मैं स्वास्थ्य मंत्री का ध्यान इस ओर आकर्षित करना चाहूंगा कि वे स्थिति को नियंत्रण में लाने के लिए तत्काल जरूरी कदम उठाए। तो दोस्तों, यह विधायक शासक पार्टी का है या विपक्ष का, वो यह कथन के जरिए आपको पता चल गया। यह विपक्ष का कोई विधायक है और वो कहता है, अखंड गांव के मेरे निर्वाचन क्षेत्र में पिछले तीन हफ्तों में हैजे के कारण पंद्रह लोगों की मृत्यु हो चुकी है। मेरे विचार में सरकार के लिए यह बड़ी शर्मनाक स्थिति है। वह सरकार जो अपने को प्रौद्योगिकी में सर्वश्रेष्ठ घोषित कर रही है, हैजे जैसी साधारण बीमारी को रोकने में असफल रही है। मैं स्वास्थ्य मंत्री का ध्यान इस ओर आकर्षित करना चाहूंगा कि वे स्थिति को नियंत्रण में लाने के लिए तत्काल जरूरी कदम उठाए। तो विधायक दो क्या कहता है? दूसरा विधायक का कथन है कि मेरा प्रश्न यह है कि सरकारी अस्पतालों की दशा इतनी खराब क्यों है? सरकार जिला अस्पतालों में डॉक्टरों व चिकित्सा कर्मचारियों की ठीक से नियुक्ति क्यों नहीं कर रही? मैं यह भी जानना चाहूंगा कि सरकार इस स्थिति का सामना किस प्रकार करने जा रही है जिससे लोग बड़ी संख्या में प्रभावित है और यह संख्या बढ़ती ही जा रही है। अब यह महामारी का रूप ले चुकी है। यानी कि एक ऑपोजिट पार्टी का दूसरा विधायक, वो भी शासक पार्टी के विधायक को स्वास्थ्य मंत्री को कहता है कि मेरा प्रश्न यह है कि सरकारी अस्पतालों की दशा इतनी खराब क्यों है, सरकार जिला अस्पतालों में डॉक्टरों व चिकित्सा कर्मचारियों की ठीक से नियुक्ति क्यों नहीं कर रही। मैं यह भी जानना चाहूंगा अध्यक्ष महोदय श्री, यानी कि विधानसभा में किसी भी संवाद किया जाता है तो यह विधेयक किसको कहकर अपना संबोधन स्टार्ट करता है? अध्यक्ष महोदय बोले तो विधानसभा के अध्यक्ष को ही संबोधित करके किसी भी विधायक अपना कथन स्टार्ट करता है। तो मैं आपके जरिए यानी कि अध्यक्ष महोदय, मैं आपके जरिए यह जानना चाहूंगा कि सरकार इस स्थिति का सामना किस प्रकार करने जा रही है जिससे लोग बड़ी संख्या में प्रभावित है और यह संख्या बढ़ती ही जा रही है। अब यह महामारी का रूप ले चुकी है। आगे दोस्तों, तीसरा विधायक क्या कहता है कि मेरे निर्वाचन क्षेत्र तोलपट्टी में भी पानी की कमी की गंभीर समस्या है। औरतों को पानी लाने के लिए तीन चार किलोमीटर तक चलना पड़ता है। मैं आपके जरिए यानी कि अध्यक्ष महोदय श्री, मैं आपके जरिए जानना चाहूंगा कि पानी पहुंचाने के लिए कितने टैंकरों को काम में लगाया गया है, कितने कुओं और तालाबों की सफाई करवाकर उन्हें संक्रमण मुक्त किया गया है। यानी कि तीसरा विधायक भी ऑपोजिट पार्टी का। चौथा विधायक क्या कहता है मुझे लगता है कि मेरे साथी समस्या को बढ़ा चढ़ाकर बता रहे हैं। यह शासक पार्टी का विधायक है और वो कहता है कि मेरे ऑपोजिट पार्टी में जो विधायक है, यानी कि मेरे साथी है, वो समस्या को बढ़ा चढ़ाकर बता रहे हैं। सरकार ने स्थिति को नियंत्रण में लाने के लिए कदम उठाए हैं। पानी के टैंकरों को काम में लगा दिया गया है। ओ आर एस के पैकेट बांटे जा रहे हैं। सरकार लोगों की मदद के लिए भरसक प्रयास कर रही है। यानी कि यह मंत्री कहता है कि सरकार यह जो बीमारी फैली है, हैजे की बीमारी फैली है, उन्हें काबू में लेने के लिए भरसक प्रयास कर रही है। विधायक पांच का संवाद है कि हमारे अस्पतालों में सुविधाओं की हालत बहुत खस्ता है, यानी कि हमारे अस्पतालों में सुविधाओं की जो हालत है वो बहुत खराब है। कई ऐसे अस्पताल हैं जिनमें कोई डॉक्टर नहीं है और चिकित्सा कर्मचारी पिछले कई सालों से नियुक्ति ही नहीं की गई है, यानी कि चिकित्सा कर्मचारियों की पिछले कई सालों से नियुक्ति ही नहीं की गई है। तो मतलब यह हुआ कि विधायक पांच भी ऑपोजिट पार्टी का। और विधायक पांच आगे कहता है कि दूसरे अस्पताल में डॉक्टर लंबी छुट्टी पर चले गए हैं। यह शर्मनाक स्थिति है। मेरे ख्याल से हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। हम यह कैसे सुनिश्चित करने वाले हैं कि प्रभावित क्षेत्र के सब परिवारों तक ओ आर एस के पैकेट पहुंच जाए। यानी कि विधायक पांच वो सरकार को यहाँ कहता है कि यहाँ जो सरकारी अस्पताल है वहां पर डॉक्टर लंबी छुट्टी पर चले गए हैं और यह सरकार के लिए शर्मनाक स्थिति है। मेरे ख्याल से हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। हम यह कैसे सुनिश्चित करने वाले हैं कि प्रभावित क्षेत्र के सब परिवारों तक ओ आर एस के पैकेट कैसे पहुंचाए जाए। विधायक छह कहता है कि विरोधी पक्ष के सदस्य बिना वजह ही सरकार पर दोषारोपण कर रहे हैं, यानी कि ये शासक पार्टी का विधायक है, वो कहता है कि विरोधी पक्ष के सदस्य बिना वजह ही सरकार पर दोषारोपण कर रहे हैं। पिछली सरकार ने सफाई पर कोई ध्यान नहीं दिया था। अब हमने कई वर्षों से चारों तरफ फैले कूड़े को साफ कराने का अभियान हाल ही में शुरू किया है। यानी कि उन्होंने जो पहले की सरकार थी उन पर दोषारोपण करते हुए कहा कि पिछली सरकार ने सफाई पर कोई ध्यान नहीं दिया था, अब हमने कई वर्षों से चारों तरफ फैले कूड़े को साफ कराने का अभियान शुरू किया है। तो दोस्तों, यह पूरा संवाद था जो विधायकों ने एक बहस के रूप में अपनी अपनी समस्याएं पेश की और जो भी मंत्री स्तरीय विधायक थे उन्होंने यह लोगों के सवाल के उत्तर भी दिए।
तो जो विधायक सोचते थे कि सरकार स्थिति को गंभीरता से नहीं ले रही है, वे मुख्य रूप से क्या-क्या तर्क दे रहे थे? यदि आप स्वास्थ्य मंत्री होते तो उपर्युक्त चर्चा का उत्तर किस प्रकार देते? यदि आप एक विधायक ही नहीं बल्कि किसी सरकार में स्वास्थ्य मंत्री है तो उपर्युक्त चर्चा का उत्तर आप किस प्रकार देते? आपके विचार से क्या उपर्युक्त बहस कुछ अर्थों में उपयोगी रही? कैसे चर्चा कीजिए। तो दोस्तों यहाँ एक स्वास्थ्य मंत्री का उत्तर क्या होता वो मैं आपको बताना चाहूंगा कि यदि हम स्वास्थ्य मंत्री होते तो हमने जितने भी लोगों की सुरक्षा और समस्याओं के समाधान किए वो सब हम विधायकों को बताते कि हमने भी काम किया है और जो भी समस्या अब उत्पन्न हो रही है उसका जल्दी से निपटारा किया जाएगा और निपटारा करने के लिए हमारी सरकार ने क्या कदम उठाए हैं। तो देखो और भी हम उत्तर दे सकते हैं। और दोस्तों आगे एक स्वास्थ्य मंत्री होने के नाते अपने विपक्ष को मैं उत्तर देता कि अगर हमारा कोई कर्मचारी असावधानी या लापरवाही बरतेगा तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। बहस इसलिए उपयोगी रही क्योंकि इससे जो भी समस्याएं हैं वो सब सरकार के सामने आई तथा सरकार जो भी लापरवाही बरत रही है और सरकार ने जो भी काम किया है वो सबके सामने आ गया। यानी कि यह बहस के जरिए सरकार की जो भी लापरवाही थी, सरकार ने जो भी समस्या को मिटाने के लिए कदम उठाए थे वो सब लोगों के सामने आ गए। व्याख्या कीजिए कि सरकार की कार्यप्रणाली में एक सामान्य विधायक और उस विधायक में जो मंत्री भी है क्या अंतर होता है। यानी कि एक सामान्य विधायक और मंत्री के रूप में जो विधायक कार्य कर रहा है दोनों में क्या अंतर है। तो यहाँ मैं आपको उत्तर कहूंगा कि एक विधायक जनता द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों में से होता है। ये विधायक किसी भी दल के हो सकते हैं, लेकिन जो विधायक मंत्री होते हैं वह सत्तारूढ़ दल के होते हैं और विधायक के मंत्री होने के कारण उसकी सुरक्षा व्यवस्था और काम व्यवस्था साधारण विधायक से अलग होते हैं। यानी कि जो भी विधायक एक मंत्री के रूप में कार्य करता है तो उनकी सुरक्षा व्यवस्था और काम करने की व्यवस्था साधारण विधायक से बिल्कुल ही अलग होती है। क्या दिए गए चित्र में आप सत्ता पक्ष और विरोधी पक्ष के विधायकों को पहचान सकते हैं? सत्ता पक्ष के विधायकों को एक रंग से और विरोधी पक्ष के विधायकों को दूसरे रंग से रंगिए। यानी कि यहाँ जो एक से छह विधायकों की बात आई, इनमें मैंने आपको बता दिया कि कौन सा विधायक विपक्ष दल का था और कौन सा विधायक शासक पार्टी का था। तो दोस्तों मैंने तो याद रख लिया है कि चार नंबर का विधायक और छह नंबर का विधायक शासक पार्टी का था। एक, दो, तीन और पांच नंबर के विधायक विरोध पक्ष के थे। ओके, उक्त भाग में आपने विधानसभा में चल रही एक बहस के बारे में पढ़ा। सदस्य सरकार द्वारा की गई या न की गई कार्यवाही पर बहस कर रहे थे। ऐसा इसलिए है क्योंकि विधायक सामूहिक रूप से सरकार के काम के लिए उत्तरदायी होते हैं। क्या विधायक सामूहिक रूप से सरकार के काम के लिए उत्तरदायी होते हैं? चलिए एक क्वेश्चन है, कई बार सत्ताधारी दल किसी एक पार्टी का न होकर कई पार्टियों से मिलकर बनता है, इसे गठबंधन सरकार कहते हैं। अपने शिक्षक से इस विषय पर चर्चा कीजिए। तो मैं आपसे कहना चाहूंगा कि आखिरकार गठबंधन की सरकार क्यों बनती है, कैसे बनती है। मान लीजिए कि किसी राज्य में विधानसभा चुनाव है और किसी भी पार्टी को स्पष्ट बहुमत नहीं मिला, यानी कि आधे से अधिक सीट जीतने में सभी पार्टियां असफल रहे, तो दो पार्टियां मिलकर आधे से अधिक सीट बन जाती है, यानी कि जीत लेती है, तो यहाँ गठबंधन की सरकार बनेगी। देखो, गठबंधन सरकार एक संसदीय सरकार की कैबिनेट होती है जिसमें कई राजनीतिक दल सहयोग करते हैं। एक गठबंधन सरकार राष्ट्रीय संकट के समय भी बनाई जा सकती है। क्या गठबंधन वाली सरकार राष्ट्रीय संकट के समय भी बनाई जा सकती है? जब किसी आम चुनाव में किसी अकेले दल को साफ बहुमत नहीं मिलता, तब दल या तो संसदीय बहुमत के समर्थन से गठबंधन कैबिनेट बनाते हैं या फिर अल्पमत कैबिनेट बनाते हैं जिसमें एक या अनेक दल हो सकते हैं। सामान्य भाषा में सरकार शब्द से तात्पर्य शासन के विभिन्न विभागों और मंत्रियों से होता है जो उनके प्रभारी है। इन सबका सामूहिक प्रमुख मुख्यमंत्री होता है। दोस्तों, यहाँ राज्य की बात हम कर रहे हैं कि सामान्य भाषा में सरकार शब्द से तात्पर्य शासन के विभिन्न विभागों और मंत्रियों से होता है जो उनके प्रभारी है। इन सबका सामूहिक प्रमुख कौन होता है? मुख्यमंत्री होता है। और सही मायने में तो यही सरकार का कार्यकारी हिस्सा यानी कार्यपालिका कहलाता है। तो दूसरी तरफ सारे विधायक जो विधानसभा में एकत्र होते हैं विधायिका कहलाते हैं। विधायिका के रूप में वे सरकार के कार्यकारी हिस्से को काम करने का अधिकार देते हैं और फिर उसके काम की जांच भी करते हैं। जैसा कि आपने पाठ के प्रारंभ में देखा था, इन्हीं में से कार्यपालिका का प्रमुख या मुख्यमंत्री बनाया जाता है। दोस्तों, पाठ के प्रारंभ में मैंने आपको बताया था कि राज्यपाल बहुमत वाली पार्टी के किसी एक नेता को मुख्यमंत्री बनाते हैं और मुख्यमंत्री की सिफारिश पर ही राज्यपाल अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करते हैं।
आगे शासन की कार्य प्रणाली की बात करें तो केवल विधानसभा में ही सरकार के काम के बारे में टिक्का टिप्पणी और सरकार से कार्यवाही करने की मांग नहीं की जाती। आप नियमित रूप से अखबारों, टीवी चैनलों और अन्य संगठनों को सरकार के बारे में बातें करते देखते हैं। यानी कि लोग अपने विचार अखबारों, टीवी चैनलों के माध्यम से लोग सरकार के सामने व्यक्त करते हैं। लोकतंत्र में अनेक माध्यमों द्वारा लोग अपने विचार व्यक्त करते हैं और कार्यवाही करते हैं। इसी तरह का एक तरीका यहाँ देखिए कि विधानसभा में चर्चा होने के थोड़े ही समय बाद स्वास्थ्य मंत्री की प्रेस वार्ता की गई। यानी कि स्वास्थ्य मंत्री ने एक प्रेस वार्ता बुलाई और प्रेस वार्ता के जरिए दोस्तों सरकार ने जो भी कदम उठाए हैं वो लोगों के सामने पहुंचे, इसीलिए यह प्रेस वार्ता स्वास्थ्य मंत्री ने बुलाई। इसमें विभिन्न समाचार पत्रों के प्रतिनिधि काफी संख्या में आए। इसमें मंत्री और कुछ शासकीय अधिकारी भी उपस्थित थे। मंत्री ने सरकार द्वारा उठाए गए कदमों के बारे में बताया। इस प्रेस वार्ता में अखबारों के संवाददाताओं ने अनेक प्रश्न पूछे। इन चर्चाओं की रिपोर्ट विभिन्न समाचार पत्रों में प्रकाशित हुई। अगले पृष्ठ पर ऐसी ही एक रिपोर्ट दी गई है, आगे हम बात करेंगे। लेकिन स्वास्थ्य मंत्री ने क्या किया, प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई और जो भी संवाददाता ने प्रश्न पूछे उनके आंसर भी दिए और सरकार द्वारा उठाए गए कदम के बारे में भी बताया, यानी कि सरकार की बात लोगों तक पहुंच गई। अगले सप्ताह मुख्यमंत्री और स्वास्थ्य मंत्री पातालपुरम जिले के दौरे पर गए, जहां पर यह हैजे की बीमारी फैली थी। उन्होंने उन परिवारों से भेंट की जिनके रिश्तेदारों की मृत्यु हो गई थी। वे अस्वस्थ लोगों को देखने अस्पताल भी गए। सरकार ने इन परिवारों के लिए मुआवजा राशि की भी घोषणा की। मुख्यमंत्री ने कहा कि उनके विचार से समस्या केवल सफाई की नहीं है, वरन पीने के स्वच्छ पानी की कमी की भी है। यानी कि लोगों को पीने के लिए स्वच्छ पानी नहीं मिल रहा, इसीलिए यह बीमारी फैली थी। उन्होंने कहा कि एक उच्च स्तरीय जांच समिति गठित की जाएगी जो सफाई सुविधाओं के लिए जिले की जरूरतों के बारे में विचार करेगी और लोक निर्माण मंत्री को दिशा निर्देश देगी ताकि वे क्षेत्र में पानी की उचित व्यवस्था पर ध्यान दे सके। यानी कि इसी तरह सरकार काम करती है। मुख्यमंत्री यहाँ जो भी समस्या थी उनको सुलझाने के लिए वो खुद अस्पताल भी गए। यह अध्याय अभी बाकी है, इसी संवाद को हम आगे बढ़ाएंगे। तो यह तीसरा पार्ट आप देखना मत भूलिएगा, कल हम पब्लिश करेंगे। ओके, वीडियो वाकई में आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है तो आपके दोस्तों को फेसबुक, व्हाट्सएप या टेलीग्राम के जरिए इस वीडियो की लिंक शेयर करना मत भूलिएगा। बस छोटी सी उम्मीद के साथ वीडियो खत्म करते हैं। टेक केयर एंड जय हिंद।